में आइए सयर्ड में अरे ज़िदर घूस नहीं मिलेगा साइड में आइए बता रहें क्या मिलने वाला है आज जो टॉपिक पढ़ेंगे हम लोग वो पढ़ेंगे अपवर्तक अपवर्तक जिसे हिंदी में एक और भासा होतीहा जिसमें इसको बिभाजक बोलते हैं इसको इंगलिस में का बोलते हैं डिवाईजर एक और टॉपिक होगा इसमें सबसे पहले इसमें जवाब जो आया है वो अनुपा मौर्या का आया है और नेहा बर्मा का भी आरा थोड़ा बहुत थीक है अगला होगा अपवर्त को इंगलिस में बोलते हैं मल्टीपल दूसरी लेंग्वेज में इसको गुड़ज भी बोलते हैं लेंग्वेज नहीं मतलब इसका एक और नाम है मल्टीपल यह दो मुख्य टॉपिक होंगे यह LCM और HCF के छोटके बच्चे हैं और चोटके बच्चे कहना गलत होगा मतलब नियू है यह ठीक है LCM HCF की नियू है यहीं से LCM HCF की दीवार खड़ी होने वाली है कि ठीक है तो इसका जबाब कुछ लोगोंने बताया कुछ लोग सर्मा रहे हैं कुछ लोग तो मुह में दही जमा के बैठे हैं ठंडी में कौन जहमत ले इतनी कड़ाके की ठंडी पढ़ रही फालतू टाइपिंग करें तो ठीक है कोई बात नहीं जाने दीजिए आईंए हम आ अगे बढ़ते हैं इसका जबाब बता दें देखिए साथिऊं वन मीटर में 1000 सेंटी मीटर होता है तो अगर हम 1 सिंटी मीटर में मीटर निकाले तो वहन आपान 1000 हो जाएगा मीटर ओक्रें तो 25 सेंटीमींटर में अगर मीटर देखेंगे तो 251, 1000 हो जाएगा इसको काट पीट दीजिए जो कट पीट जाए हम काटे पीटेंगे नहीं सीधा फीधा लिखेंगे तो 0.025 मीटर कुछ लोगों ने बताया था लेकिन बीच में 0 न लगाया था असनेह तिवारी बलाक करतें तब तुम जानोगी नहीं है न पता नहीं कहां कहां से आ जाते हैं यह सब मतलब हैं तो बहुत अच्छे बच्चे लेकिन कभी-कभी ऐसी बात बोल देते हैं न कि पूरी आत्में सुलक जाती अंदर से समझ लो मैं देखता हूं ऐसे नालायक तूड के लाये थे का पढ़ाये थे तभी तो बनी थी भाई पढ़ाये का कोई तभी तो बनेगी न हम आके एक्टिंग नहीं करेंगे तो बनेगी कैसे वीडियो बनाना क्या आसान होता है क्या इनको लगता है कि लाइप पढ़ाना मुस्किल है वीडियो बना देना तो है बताएं जनको गिंति जेसी सब को कि है पहाड़ा जाता होगा थोड़ा पह hombres यह होगा तो यह तो आप सबको पता है इस की परिभासा हम नहीं बताएंगे पहले आप सिर्ब मतलब देखो बस चल यह देखिए कि यह जो फौर है ना वन से वहाँ पर क्या लिखा भी भाजक क्या लिखा भी भाजक ना यानि फौर को किस-किस संख्या से पूरी तरह से भी भाजित किया जा सकता है यही अपवर्तक है समझे रहा है ना जैसे कहे हैं कि तुम्हारी कोई गुप्त बात है सीक्रेट एकदम तुम्हारी और उसकी और उसे कुछ लोगों ने मतलब किसी तरह से हासिल कर लिया है तो वही क्या है आप दोनों के अपवर्तक हैं वही उस बात को आगे बढ़ा सकते हैं वाकि कोई तूसरा नहीं समझ रहा हो ना कुछ समझ में आए कि नहीं जैसे कोई आपकी गुप्त बात है सिक्रेट है एकदम और उसको आपके दो नलाइक दोस्त जान गए तो वो क्या है वही सिर्फ वही सिर्फ वही दो क्या है अपवर तक है मतलब ऐससे समझ लो आईए इधर साइड में देखते है ये फोर अब विभाजित का मतलब क्या है पहले वो भी बता दें जैसे देखिए फोर में हमने अगर वन का भाग किया तो वन फोर जा फोर इसमें थोड़ा कुछ न समझ में आया होगा देखिए अभी कुछ नहीं समझ में आयेगा थोड़ा देर बिल्कुल धड़कन थाम के बैठे रहिए देखते रहिए और मगर प्यार से और मगर सोना नहीं कि देखते देखते आ जाए नहीं यह क्या आरा जीरो ना इस तरह से अगर फोर में हम टू सेट भाग करें तो भाई सिधी सी बात है हम सबको पता है कि दो का पाड़ा पढ़ना जब तक चार ना आ जाए बच्पन में यह पढ़ते आए पढ़ते आए ना तो यह कितना जाएगा दो दूना चार गटाने भी कित किया तब भी कि भाजक जो भी आया उससे नहीं मतलब सेजबल जीरो आइसम भीजीरो आया अगर हम 5 को फोर से भी भाग करें तो फोर वन जा 4 अभी कि आएगा 0 बताई ये सब सई जा रहा है कि नहीं और डॉली सिवानी अंसर सही है अच्छा हर्षिता सर्मा रंगोली राजपूत अनुपम् सिल्पा केसर्वानी नेहा बर्मा नेहा मिस्रा नेहा तिवारी दिब्या तिवारी अनुपम् इंग्लिस सेंटर सी नाम क्या वहिया आपका बहु ज़्यादा नीन आती इस टाइम वैसे भी जो मज़ा है सोने में वह नहीं दुनिया के किसी खोने में तो आप जाके सो जाएं किर्भा करके यह बताइए कि अब थ्री से डिबाइड करेंगे तो जीरो आएगा बताइए अगर हम लोग कोई ऐसा काम करने जो हमारी लाइफ के लिए इंपॉर्टेंट है तो नीन नहीं आती है आप सोचिए एक मिनट के लिए एक मिनट के लिए सोचिए कि आप किसी की बारात में गये हैं आपकी बहुत ही बेस्ट फ्रेंड है आपके बेस्ट फ्रेंड की साधी हो रही है और जैमाल का टाइम हुआ तो क्या तुम सो जाओ गया हो बैठके नहीं न अखे तुम्हारी बिलकुल गड़ी रहेंगी देख रहें के ती नहीं नहीं आगी क्यों है क्यों यूज नहीं आती है अगर हमें कहीं जाना है सूबर ट्रेन उता उनओ 15 अक्सर नेमद खुल झाति उसके 10 मिन पहले क्यों दमाहुत रहता है उसे खरना यह लेकिन पढ़ने में निन आती है क्यों एसा लगता है यह सब dalam आ कभी इसमें दिमाग कामी नहीं करता है यह वजवत नीन दाथी है इसमें जीरो सेजफ़ल नहीं आएगा क्योंकि तीन के किसी भी भाग में अगर हम पढ़ें तो पहाड़ा पढ़ें एक परकार से बोलें तो जीरो मतलब फोर नहीं आएगा तो थिरी वंजा थिरी सेजफ़ल 1 आएगा हमने क्या कहा था कि stres 4 आना चाहिए शेष फल सुनने आना चाहिए न यानि कहने काoupe ये तात्यपर है कि ये दो 1 और 4 हम कह सकते 1-2 और 4 ये इसके क्या है यह वह सकते नोर्टक क्या है आप औरतक यह लिए अगर हम कहें कि फोर का पवर्तक बताईए तो फोर का पवर्तक वन टू फोर वन टू और फोर अगर कोई ऐसे पूछे कि चार का कोई एक पवर्तक बताओ अगर कोई चार का अपवर्तक चार बता देता है या कोई अगला जो दो बता देता है या अगला कोई एक बता देता है सबका सही है किसी का गलत नहीं क्योंकि चार के तीन अपवर्तक हैं कहीं हो सकता आपके परिच्छा में घुमा फिरा के पूँच लिया जाए गुमा फिरा के पूछ लिया जाए कि संख्या चार के कितने आप वर्ता को सकते हैं तो भाई साधारण तो तो तीन ही होंगे जो दिख रहें आपको है ना वाकि मैत में अगर और अंदर घुसे वह भी आपके काम का नहीं है आप अगर डियलेड में है या आप कुछ भी इस ल संख्या 6 के कुल कितने अपवर्ता को सकते हैं जल्दी से जबाब दीजिए देखते हैं सबसे पहले कौन बता रहा है संख्या 6 के कितने अपवर्ता को सकते हैं इसमें जितना जादा हम खुल मिल जाए उतना ही कम है हमारी कोशिस होगी जल्दी जल्दी आगे बढ़ने की ल जल्दी बताइए अनुपम बहुत अच्छा बेरी गुड नेहा बर्मा बहुत डाली बोलें या सीवानी बोलें या कुछ भी न बोलें एक से लोग पता पूरे गांवाले का नाम ही अपने उपर रख लेते हैं चलो ठीक है वन टू थ्री और सिक्स है चार अपवरतक हो सकते हैं क्यूं मैंने गलत लिखा क्या नाई सब्सक्राइब कि यानि संख्या 6 के कितने अपवर्ताइब हो सकते हैं दूसरी इसकी एक जो और भासा बोलने भासा नहीं इसका दूफरा नाम है बिभाजक संख्या 6 के 4 विभाजक हो सकते हैं इंगलिस में बात करें तो टोटल नंबर आफ डिवाईजर फोर हैं किसके 6 के सभी को समझ में आ रहा ना कि नहीं आया कोई ऐसा प्राणी है इसमें जिसको ना आया हो कोई एनिवन सर्माना नहीं यहां लाजसरम नहीं लगनी चाहिए बताइए अच्छा ठीक है अगर आप लोग लाजसरम छोड़ी चुके हो मतलब पढ़ाई में तो इ सिल्पा केसरवानी सोनु कुमार दिब्या काजल ठीक है भाई देखो कोई नराज नहीं होना थोड़ा थोड़ा आप लोग जागते रहो इसलिए अगर हम आप लोगों के ऊपर कोई बीच बीच में टिपड़ी भी कर देते हैं तो उसको बिल्कुल दिल से मत लगाना हम हाँ इसका सबसे पहला जबाप कौन बताया है एक तीन पांच और पंद्रा यह 135 और पंद्रा जो बताया भाई योगेंद्र सिंग गलत है योगेंद्र जी आप जल्दी में गड़बड़ी कर रहे हो पूजाश्री गुड इबनिंग डॉली फैजल अली रंगोली ठीक है बहुत अच्छे चलिए आगे चलने बढ़ें आप लोग समझ गए सभी तो एक सूर में बोलिए यस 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 और हाँ ये सेशन को जो लाइक नहीं किये न भई देखो ऐसी गलती ना करो यार आप लोग की भी कुछ जिम्मेदारियां हैं आप उसे समझ ये क्योंकि हम सब कुछ छोड़ चाड़ के अगर आपकी कलास चला रहे हैं इतनी थंडी में तो आप कलास को लाइक भी किया करिए चलिए फटा फट लाइक कर दीजिए हर कोई अभी आधा कोई आधा नहीं लाइक किया मतलब पचास परसेंट ऐसे हैं जो नहीं किया भाई कि बरबाद हो गया मैं तो अब मैं कुछ नहीं बोलने वाला हूं जब तक हर कोई लाइक नहीं करेगा जिनको पढ़ना पड़ेगा जिनको जानना जाएगा चलो क्योंकि दोने लोग की गर्ज होनी चाहिए ना अभी 28 लोग ऐसे हैं जिन्होंने जाहमत नहीं उठाई कुछ लोग सोच रहे होंगे लाइक करने से का मिलता है तो बताएं जो आप लोग इंस्टागराम या फेस्बुक पर अपनी सेलफी लगाते हैं इसे करके मूठेड करके न वहां जो लोग लाइक करते हैं मिलता है न वैसे यहां भी मिलता है उससे ज्यादा कुछ नहीं लेकिन वह जरूरी होता है आए चलें आगे बढ़ें हमें लगता इसका कमेंट थोड़ा सुलो मोड में किया गया इसलिए लोग कमेंट नहीं कर पा रहें स्पीड में अच्छा एक मिनिट का सुलो मोड है ओहो आप लोग तो अच्छे बच्चे हैं सुलो मोड में बंद कर देता हूं चलिए आप कमें करिए बिल्कुल इच्छा की अंतिम पूर्ती तक चलिए तो यह हो गया ठीक है अब आईए इधर साइड हम बात करते हैं इसके जो अपवर्तक हो सकते हैं वह 1 3 5 और 15 क्यों इसके अलामा कोई और भी हो सकता है क्या इसके अलामा कुछ और भी हो सकता है क्या हम नहीं न इसके कितने हो सकते हैं कौन-कौन यानि कुल अपवर्तक की संख्या कितनी है इसमें आपको दिख रहा है कुल कितनी है छे है अब हम इसको खतम करके आगे बढ़ते हैं ठीक है फटा-फट चलिए आगे चरते हैं हम ओके तो यह अपवर्तक आप लोग समझ गए सभी समझ गए लेकिन यह इतनी छोटी छोटी नंबर से काम नहीं चलेगा अभी बढ़की नंबर में भी काम करना पड़ेगा क्योंकि आगे बढ़ेंगे तो ऐसे छोटा-छोटा में थोड़ी काम चलेगा अच्छा इसका जो जब आप सही सही देगा हम मान लेंगे कि उसको आने लगा उसको एक सर्प्राइज मिलेगा अभी तुरंद चलिए देखते हैं कौन बताता है सबसे पहले तो मुझे यह बताओ एक सब्द में कि 84 के कुल कितने अपवर्ता को सकते हैं इसके लिए आपका कल्कुलेशन थोड़ा तेज होना चाहिए मतलब गिंती पहाड़ा आना चाहिए इसके कुल कितने अपवर्ता को सकते हैं 5 7 9 या 12 जबाब दीजिए फटा फट बताईए जल्दी करिए कितने अपवर्ता को सकते हैं बताना नहीं है कौन कौन है सिर्फ इतना बतादो पहले कि कौन मतलब टोटल कितने हो सकते हैं जल्दी बताईए अरे वाह नेहा बर्मा इन्होंने भाईया सब पूरी कहानिये लिख दिया इतनी जल्दी कमाल है बहुत अच्छा बेरी कुड और यह सब अभी तक यह नहीं किन पाए क्या कि टोटल हैं कितना चलिए ठीक है अच्छी बात है अठाइस बाद में लिखा है 42 मतलब सही यह का ठीक है बहुत अच्छे बेरी गुड दस बारा लगभा गए ना बारा आई यह देखिए अब और तक क्या है आप सभी जान रहे हैं इनके टोटल बारा पवर तक हैं कौन-कौन है एक दो तीन चलिए लिखते चलिए फटाफट एक तो तीन चार पांच से तो कटेगा नहीं कभी भी छे अब देखिए जो गिंती चे से कट रही वह बारा से भी कटेगी सीधी सी बात है लेकिन 12 सते 84 होता है न यानि 7 से भी यह कटेगी पक्का है और 8 से भी कटेगा क्या नहीं कभी नहीं कटेगा 8 से क्यों नहीं कटेगा बारा अठ्थे चानवे ऐसा कुछ होता है क्या नहीं होता है नो से कभी नहीं कटेगी दस ग्यारा 10 से तो कोई चांसी नहीं है ग्यारा से भी नहीं है बारा से कटेगा बारा सत्थ चौरासी तेरा से भी कटेगा क्या यह हां नहीं तेरह सत्त्य क्यान नहीं कटेगा 14 से कटेगा 14 छंग 84 होता है 15 16 बिल्कुल नहीं कटेगा 17 18 मुझे नहीं लग रहा कटेगा अब सीधा सीधा यह किस से कटेगा 21 21 से कटेगा हां क्यों क्यों कि चार एकम चार चार दूना आठ ठीक है 21 के बाद 28 42 और 84 कि इसके क्या है अपवर्तक हैं क्या है अपवर्तक हैं अन्सिका समझ में आ रहा है नरेश हर्सिता रंगोली दिब्यासिलपा अकमल और चौधर इची आरा समझ में तो इसको हम यहीं पर टॉपिक पर इंड करते हैं अब अगले टॉपिक पर चलते हैं क्योंकि यह कहानी जितना भी करते जाएंगे कमी है यह कुछ नंबर दिये गए आप लोग इनका आप और तक कर लीजिएगा इनका आप और तक आप लोग कर कितने कितने हो सकते हैं यह बताईएगा अब आगले टॉपिक पर चले हम अफने हाजी आपकी जो भी बाते हैं आप नंबर पर भेज दीजिए नीचे नंबर चल रहे हैं इंक्वारी के लिए आप उस पर अपनी बात को लिख के भेजिए वहां पर आपको समधान किया जाएगा जो भी आप कहेंगी चलिए तो अगला सब्दों को उठाते हैं जिसका नाम है हैं deafन देशा का है तो ठिक हैं अब इनको लिखिए देखिए इनका मतलब है एक परकार से पहाड़ा क्या है पहाड़ा ठीक हए जैसे देखिए मैंने 7 अगर लिया तो 7 के जो गुड़ज है कहने का ये मतलब है कि इसके सभी गुड़ज हम ऐसे निकालेंगे वो नमबर में 1 से multiple करेंगे 7 फिर उसी नमबर में 2 से multiple करेंगे 14 फिर उसी नमबर में 3 से multiple करेंगे 21 फिर 4 से करेंगे 28 और फिर 5 से करेंगे इस तरह से 35 अब मुझे एक बात बताईए आप लोगों को जहां तक मालूम है क्या इनके अपवर्त निश्चित संख्या में होंगे या निश्चित होंगे अनलिम्टेट जिस तरह से आपको दिख रहा है क्या इनका कभी अंत होगा भैजा लली बताइए छे अंत होगा की नहीं होगा भईया कुछ लोग सोच रहे होंगे कि 10 तक करेंगे बस होई जायेगा नहीं गलत है इनका कभी अंत नहीं होगा ये निश्चित नहीं है सीवानी और डॉली ये अनिश्चित है इसका मतलब ये थोड़ी है कि केवल 10 तक कर लेंगे इसे 7 दहमा 70 बस काम खतम नहीं हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं ये भी क्या है 7 का मल्टीपल ही है इसको 12 से भी कर सकते हैं 7 का मल्टीपल है ये भी 7 का मल्टीपल है यानि हम कह सकते हैं कि ये अनलिमिटेड होते हैं जैसे आपके मोबाइल में अनलिमिटेड मोबाइल में कॉल करने को मिलता है आधिकतर लोग नहीं जानते होंगे कि क्या आप जानते हैं कि मोबाइल में जो unlimited बात करने का एक plan मिलता है कि किसी भी परकार का number है यह उसमें चाहे जितनी बात कर सकते हो अम बताये आप लो को यहीज लगता है कोई भी plan आप ले लो कितना गंटे लगे रहो नहीं चलेगा उसमें भी लिमिट है यह लिमिट मैंने भी क्रास किया था इसलिए मुझे पता है अधिकतर कोई नहीं करता है लिमिट क्या होता है पता है मालूम है कि नहीं उसमें लिमिट होती है बताएंगे विचली आगे बढ़ते हैं जैसे आपका 100 मैसेज का लिमिट होता है ना टेली 100 मैसेज आप सेंड कर सकते हैं उसके ऊपर नहीं उसी तरह से उसमें भी लिमिट होती है लेकिन मुझे थोड़ा ओर लीमिट में कन्फ्यूजन हो रही इसलिए मैं आपको नहीं बता रहा हूं क्योंकि एक दिन ऐसा हुआ था आप लोगों की कॉल बहुत सारी आती हम लोग रिटर्न करते हैं हमारे टीम के द्वारा तो वहां से पता चला है चलिए ठीक है फिलहाल उसके बारें बात में बात करेंगे आए इस पर बात करते हैं तो अभी हम क्या कर रहे थे अपवर्थ हूं अपवर्थ न यह बताईए मैंने एक नंबर लिखा 12 कोई भी इनमें से इसका तीन अपवर्थ बताए जल्दी बताईए तीन अपवर्थ बताईए जल्दी करिए फटा-फट जल्दी करिए फटा-फट बताईए नेहा मिस्रा ठीक है और कोई एनिवन पूजास्त्री डॉली सिवानी पंगोली ठीक है बहुत अच्छे बरी गुड और कोई एनिवन योगेंद्र अकमल सोनू सिल्पा ठीक है बरी गुड चलिए जल्दी-जल्दी फटा-फट बताते जाईए ठीक है एक और बताईए इसके मैंने क्या पूछा अपवर्थ पूछा मल्टीपल पूछा आप लोग मुझे इसका मल्टीपल बता सकते हैं कोई दो मल्टीपल इसको मैं खतम करके आगे बढ़ाऊं क्योंकि बहुत ज्यादा टाइम नहीं है देखिए अभी तक कुछ लोग लुँए तो चैनल सबस्क्राइब कैरे वो कमेंट नहीं कर पा रहे थे और उन्के लिए मैंने मौका दे और सब्सक्राइब और स्ब्सक्राइब कर लेने उनके लिए मैंने मौका दे दिया नहीं यहीं तो हमारी प्रॉब्लम है समझ मैं आ रहा ना सुकला जी आपकी कमेंट मुझे बहुत अच्छे दिख रहा है चलिए तो मैंने पुछा इसका मल्टीपल या अपवर्त या गुड़च तो कोई भी दो बता सकते हो आप मैंने दो ही पूछा था दो तीन जो भी तो आप यह से बता सकते हो 24 36 48 यह शुरू के हो गए हां चाहे तो 120 भी बता दो तब यह गलत नहीं है ठीक है नेहा बर्मा इन्होंने बताया 168 & 252 कोई बता रहा 84 & 168 ठीक है सब का सही है देखे सीधी सी बात यह है कि वह संख्या जो 84 में मल्टीपल करके प्राप्त की गई हो वह सभी इसका अपवर्त या गुडल क्या बोलते हैं उसे गुडच होगी ठीक है जैसे देखिए एक्जाम्पल के लिए अगर हम 84 में 9 का मल्टीपल कर दें तो 9 चॉख छतिस असिलावत तीन और 9 अठे 72 तीन पचत्तर तो यह 756 भी क्या है 756 चॉरासी का मल्टीपल है या अपवर्त है या गुडज है कुछ भी कह सकते हो अगर हम वही 84 को सिर्फ वन से मल्टीपल करें तो 84 आएगा यह 84 भी क्या है यह 84 भी क्या है यह भी क्या है यह मल्टीपल है किसका 84 84 का खुद मल्टीपल है ठीक है कोई डाउट किसी को किसी के मन में कोई डाउट बताइए जल्दी बताइए नहीं न तो इस तरह से आप आप लोग मल्टीपल निकाल लेंगे हाँ जो लोग 168 बता रहे हैं पता नहीं किस से गुड़ा करें वह दो से करेंगे न सायद हाँ दो से करें यह दो चौक आट दो अठे सॉला ठीक है कोई दिक्कत नहीं ओके तो इसका मतलब यह आप लोग समझ गए मल्टीपल समझ गए और डिवाइजर समझ गए उमेश गुपता ठीक है उमेश बहुत अच्छे नहीं हां मिस्रा बेरी गुड आईए एक और बताइए इमांदारी से बताईएगा बड़ा प्यार से बताईएगा आईए देखिए एक नंबर मैंने ले लिया 128 128 क्या 64 इसका मल्टीपल हो सकता है एनिवन बताईए क्या 64 इसका मल्टीपल हो सकता है हम सभी जल्दी से बताईए प्रिया सुकला सिल्पा सोनू मैंने पूछा आ कि 128 का 64 जो है वो मल्टीपल हो सकता है गुड़ज हो सकता है अक्सर लोग बता रहे नहीं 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 बर्मा बता रही हां हो सकता है कैंसे और को यasnya किको अनिवन और को अक्य कोई बता रहा है की अनुछ लोग यह सोच रहे होंगे कि इस को भाग से देंगे दो से दिशंक बारफ दूचे कर देंगे इनका यह मतलब होगा कि आईए देखते हैं देखिए मैंने क्या बताया पहले तो इसका परिभासा सुन लीजी परिभासा सुन लीजी आप लोग इसको इतना समझ यह ठीक है आप एक और बताते हैं ठीक है 128 अभी बात करते हैं आगे 1280 क्या यह 1280 का मुल्टिपल हो सकता है बताइए हो सकता है कि नहीं कि जल्दी बताइए यथे कैसे हो सकता है कि आप लोग करेंगी हां इसका मतलब आप एक स्मझ सकते हैं ओ कि कभी भी बाब की ऊम्र बेटे की कंick का महीं और अगर ऐसा है तो वह में तो यह नहीं है वो उसका बेटा भी नहीं किसी और का है समझ रहे हो ना एक बात में बस कहने का यह तात्य पर है कि वह संख्या जो इसका क्या है अपवर्त है या गुडज है उसको जब ऐसे किया जाया ऐसे मतलब ऐसे समझीए यह 1280 इसको 128 से भाग करें तो यह कट जाए जीरो आ जाए तो क्या ऐसा कभी संभव है कुछ लोग सोच रहा हों कि गुड़ा करकर बनाया जाता इफलेश को एक बटा दूर्य से घुड़ा करके निकाल लेंगे तो एक बटा दो से घुड़ा करके नहीं निकालते हैं यह बताए हमको आप लोग कि क्या ऐसा करने संख्या में भाग जाएगी 9 ऐसे सफल वि असामलों में ले जाना है दसामलों ले गए तो मामला गड़े और सीधा सीधा क्या कोई पूड संख्या में भाग जाएगी इसकी इसमें नहीं जाएगी नप कि अगर नहीं जायेगी तो हम कह सकते हैं कि 128 का जो यानि कहने का यह मतलब है कि गुड़ज यानि अपवर्त कभी भी किसी संख्या से छोटा नहीं हो सकता है ठीक है इसका एक एक जामपल याद रखिएगा जो मैंने बताया कि कभी भी पीता जी की उम्र बचवा की उम्र फे कम नहीं हो सकती है ठीक है और अगर ऐसा है तो कुछ आखगणद बढ़ा है कि यह आप लोग दोनो शंब सवेज़ेए अप वर्त भी समझ गए और गुड़ज भी समझ गए कि又 कि इसमें और क्या है यहतो अभी आप लोग सिंपल सिंपल सा समझें इसमें कुछ खतरनाक भी हैं इनकी परिभासा लिख़ासरे दूनों का पहले क क्योंकि समझा तो मैंने दिया है परिभासा लिखेंगे तो थोड़ा और किलियर होगा लिखिए परिभासा लिखिए आप लोग परिभासा लिखिए कौन सा पहले लिखेंगे पहले आप वर्तक का लिखिए अप वर्तक या विभाजक का लिखिए पहले जल्दी हेडिंग डालीए फटाफट देखें होता क्या है मैंने अच्छे समझा दिया अप अरिवासा आप अपने हिसाब से लिख सकते हो कि नहीं कितने लोग लिख सकते ह है वह संख्या अथवदें ज को अहीं अव्या नहीं किया भी कि बाद में ठीक है वह संख्या अत्वदेंजक जो किसी दूसरी संख्या अथवंदेंजक को पूरा पूरा विभाजित करता है पूरा पूरा विभाजित करता है मदलब डिवाइट करता है ठीक है दी हुई संख्या अथवा बेंजक का अपवर्तक कहलाता है परिभासा मदलब डेफिनीशन ठीक है उदाहरण के लिए लिख लीजिएगा जैसे माल लीजते हैं मैंने 12 ल जो दी हुई संख्या का यानी दी हुई संख्या बारा है तो वो संख्या बेंजक छोड़ दीजिए क्योंकि बेंजक कहां काम नहीं है वो संख्या जो इसको पूरा-पूरा विभाजित करें वो इसका क्या अप और तक तो क्या हो जाएगा वन से पूरा-पूरा विभाजित ह क्या के लुगा प्स्रों से भी होगा थी से भी होगा 12 से भी होगा ये सभी क्या इसके अपको आपतक कि रेशमी सिंघ आया समझ में वह आप लोग कलास को लाइक क्यों नहीं कर रहे हैं क्या चाहिए कुछ और लग सेका पचास से ज़्यादा लोग जुड़े हैं लाइक अभी तक मात्र 38 लोगों ने किया है बाकी लोगों को सरा मार यह भी थोड़ा-थोड़ा उससे भी कमी लोगों ने किया 30 लोगों ने किया मस पस अभी हमारे में अपडेट नहीं हुआ कुछ लोग चले भी गए इस मेंसे जो हैं उन्हों उन्हों में से अवे अधिकतर नहीं किये क्यों कोई कमी है तो बताइए नहीं तो हम आगे टॉपिक पे चलें टाइम ना बरबात करें फटा फट लाइक करें जल्दी से हाँ क्रिफना कुमार ठीक है कमेंट आ रहा है तो यह हो गया अपवर्त वाला लिखिए अपवर्त या गुड़ाजीस को लिखिए को लिखिए फट-फट वर्त आप आफ हुग वछ शंक्यात अब बन जो कि जो यह पिर जिस से ठीक है रोक एक मिनृट यह कि यह इसका एक-जामपल नहीं लिखे ले कि तो ज्यादा समझ में आयेका इसका एक-जामपल लेते हैं मैं Chief लिखेअ गारूं He यह दूसरे वाले का है तो यह 12 हो जाएगा 24 हो जाएगा 36 हो जाएगा डाट डाट यह क्या है इसी के परिभासा हम लिख रहें ठीक है तो वह संख्यात वबंजक जिसमें जिसमें किसी अन्य दी हुई संख्यात वबंजक से पूरता भाग दिया जा सके वो संख्यात वबंजक जिसमें किसी अन्य संख्यात वबंजक से पूरी तरह से भाग दिया जा सके वो सभी संख्याएं उसका क्या का लाएंगी अपवर्त का लाएंगी है ना ऐसे तो कुछ आप समझ गए कि नहीं बाकी इसे आप अपने अपने से भी लिख सकते हैं कहने का मतलब आप समझ गए इसे एक दूसरी भासा में पहाड़ा भी बोल सकते हैं किसी भी संख्या का ठीक है जैसे यहां पर देखिए 12 का पहाड़ा क्या है 12 12 24 बारतिया इच्छ तीस बारतारीस आ जायेका उसके आगे भी चलता जाएक चलता जायका जाए थीक थीक है दूसरे तरीके से इसको लिख लिजिए येदि कोई संख्या अथवा बेंजक किसी अन्ने दी हुई संख्या अथवा बेंजक से पूर्ता विभाजित हो जाए तो पहली संख्या अथवा बेंजक को दूसरी संख्या अथवा बेंजक का अपवर्ते या मल्टीपल कहते हैं ठीक है हो गया चलिए उदारण के लिए लिख लेजिए बारा और बारा के आगे लिख लेना बारा एककम बारा बारा दुना 24 बारत याई 36 ऐसे पूरा लिख लेना ठीक है तो यह आप लोगों का काम हो गया खतम अब आगे बढ़ते हैं ठीक है कोई डिक्कत किसी को कोई परिशानी तो बताईए मोसिन दूबारा बोलो दूबारा बोलो मतलब अकल तो आएगी नहीं कभी तो हम क्या करें अब अकल तो लाके देंगे नहीं जिसको बोलने का ही तरीका नहीं है उसको बोल के क्या करेंगे चलिए ठीक है आगे क्या करना है यह समझ गया आप लोग दोनों हो गया अब इसका अगला इस्टेप है लसी एम और अच्छी अफ ठीक है क्या है LCM और HCF लेकिन उसके पहले एक चीज है वो क्या है फैक्टर अतिये एकल चलिए ठीक है आप इका तो इंतजार था फैक्टर इसको हिंदी में क्या बोलते हैं मालूम है LCM को हिंदी में क्या बोलते है कोई जानता है HCF को क्या बोलते हैं बताइए जल्दी से कोशिस करिए इसको बोलते हैं लगुत्तम समाप वर्तक नहीं वर्त बोलते हैं कि वर्तक यह महत्तम समाप वर्तक होता है न बताइए फटा-फट देखिए इसके पहले हम बात करते हैं किसकी पहले बात करते हैं फैक्टर की फैक्टर मतलब गुड़नखंड की बाकी उनकी बात-बात में करेंगे या क्योंकि जब तक यह नहीं आएगा यह नहीं आएगा तो जैसे माल लेते हमने कोई नंबर लिखा 24 तो 24 किन किन संख्याओं से कंपलेटली डिवाइड हो जाएगा वही क्या होता है वही क्या होता है इसके फैक्टर होते हैं ठीक है तो जैसे देखिए अब 241 से कंपलेटली डिवाइड हो जाएगा 2 से भी हो जाएगा 3 से भी हो जाएगा 4 से भी हो जाएगा 6 से भी हो जाएग इसके पवर्तक कितने है अरे वही अभी जो पढ़ाते आया हूं कुल मिला के फैक्टर ओ क्या हो रहा था ये ये ही अपवर्तक तक मैं पढ़ाई दीया हूं इसका मतलब है नहीं इसका एक और नाम इसका उधिया फैक्टर फैक्टर बोले या गुडनखंड बोले या विभाजक बोले या अपवर्तक बोले या डिबाइजर बोले ये सब एक कहें याद रखिएगा इनके सब नाम डेल सारे ठीक है क्या क्या है देखिए दो नाम तो यहां लिखा है एक और खतरनाक नाम यहां मिल गया ठीक है चलें फिर चाहिए बिल्कुल जाईए हमारी कलास भी बंद होने वाली है हो गया यह समझ में आने सबी को तो भाई आगर आपको फैक्टर आता है तो आप LCMHCF कर लेंगे कल हम आपको LCMHCF पढ़ाएंगे याद रखिए यह कलास अपता में सिर्फ दो दिन होती है तीन दिन सौरी मंडे टूजडे और बेटनस डे और अगर आप इस कलास को सातो दिन पढ़ना चाहते हैं तो आप PBR study app डाउनलोड करिए और एपस में जा करके डीलेट का समेश्टर का मैथ का कोर्स जॉइन कर लीजिए उसमें आप सातों दिन पढ़ सकते हैं तो कि किसी भी दिन बंद नहीं रहता है बाकी YouTube पे आप तीन दिन हमें फिरी देख सकते हैं जिसमें आपका ये Monday Tuesday और Wednesday कोई परकार की इंक्वारी है या कुछ कहना है तो आप कमेंट करिए या फिर नीचे जो नंबर चल रहे हैं उन पर आप इंक्वारी करिए हमारे साथी लोग आपके पूछे गए सारे सवालों का जो कलास से संबंदित होगा उसका समधान करेंगे ठीक है लेकिन फोन करने पर मैत का कोईश्चन नहीं बताएगा कोई कोईश्चन तो कलास में यह होंगे ठीक है